हेलो एवरीबरन वेलकम टू शिवीज क्लासेज और आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ले के आई हूँ एलकेजी के बच्चों के लिए एक वर्कशीट जो है वर्कशीट नमबर 6 वर्कशीट 125 फे मैं आलरी बहुत पहले ही वीडियो कर चुकी हूँ तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लकेजी की प्लेइलिस्ट मिल जाएगी वहाँ से जाके आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं मैंने लकेजी के बच्चों के लिए जितने भी टॉपिक्स होते हैं लकेजी में उन सब पे वर्कशीट प्रिपेर की हुई है और वन बै वन में आपको इन सब पे वीडियो प्रोवाइट कराके दूंगी तो अभी हम लोग वर्कशीट नमबर 6 में देखेंगे वोवल साउंड ई ई से जो 3 लेटर और 2 लेटर वर्ड्स बनते हैं वो देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले ई फैमिली के 2 लेटर वर्ड्स तो ई प्लस डी तो ई को पढ़ते हैं ए और डी को पढ़ते हैं ड तो ई प्लस डी मिलके बन जाएगा एट तो ये पहले 2 लेटर साउंड बच्चों को प्रैक्टिस कराएगे देन अब हम देखेंगे 3 लेटर वर्ड्स विद एडी साउंड ब-e-d, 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 र-e-d, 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 ट-e-d, ट-e-d, तो इस तरह से फॉनिक्स पढ़ाते हुए बच्चों को आपको ये सारी एक्सेसाइजिस फिल करानी हैं इससे उनकी अच्छी प्रैक्टिस होगी आप चाहें तो इसे नोट डाउन करके कॉपी में बच्चों से स्वाल करा सकते हैं और ये वर्कशीट पीडियो फॉर्मेट में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी वहाँ से जाके आप ये पर्चेस कर सकते हैं इसमें बहुत सारी वर्कशीट मैंने प्रिपेर की हुई है जितना की क्लास LKG में बच्चों को पढ़ाया जाता है आप देख सकते हैं यहाँ टोटल 13 वर्कशीट हैं और वो सारे टॉपिक्स मैंने कवर किये हैं जो की LKG में बच्चों को पढ़ने होते हैं तो चलिए देख ले वर्ड्स ब एग बेग प एग पेग ल एग लेग तो इस तरह से बच्चा बोल बोल के लिखेगा तो उसकी उसकी फॉनिक्स भी स्ट्रॉंग होगी और यह वर्कशीट भी इसली सॉल्व कर लेंगे ए ग एग के ग व एग व एग वेग नेक्स्ट है ए एन सांड इसमें ट एन टेन ब एन बेन द एन डेन म एन मेन प एन पेन ह एन हेन e t pet met jet bet net wet then after revising all the e t sounds e g sounds look at the pictures and match the words यहाँ पे exercises मैंने दी हुई है like 10 तो 10 से मैच करेंगे pen pen से मैच करेंगे net net से मैच कराएंगे again look at the picture and fill the missing letters यहाँ पे pictures देखके letters को complete करना है w यह क्या है wet w e t wet p e g peg bed bed and pen pen next write the rhyming words of the given words rhyming words means last के जो word है वो सेम होने चाहिए like bag है तो यहाँ हो जाएगा leg peg bed है तो यहाँ पे हो जाएगा red dead net है तो यहाँ हो जाएगा jet let pen है तो यहाँ हो जाएगा pen men means last के two letters सेम होते हैं rhyming words में तो इस तरह से बच्चों को आप वोवल E साउंड की प्रैक्टिस करा सकते हैं नेक्स जो हमारा वीडियो है वो मैं बनाऊंगी सेवन्थ वर्कशीट वोवल I साउंड के साथ इस तरह से आपको सारे वोवल स्केल साउंड के वर्कशीट मिलेंगी और एक्स्ट्रा जो भी अदर पढ़ाया जाता है क्लास LKG में उन सभी पे आपको इस पे वर्कशीट मिलेगी आपको आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक का बटन जरूर हिट करें वर्कशीट परचेस करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें और इसी तरह की मैंने मैट्स की भी पूरी बंडल प्रिपेर की हुई है LKG के बच्चों के लिए और अगर आपका बच्चा किसी अधर क्लास में है लाइक नर्सरी, UKG, क्लास 1, 2, 3 तो भी आपको वर्कशीट मेरे चैनल पर अवेलेबल है तो आप वहाँ से प्लेलिस्ट चेक करके बाके क्लासिस के भी वीडियो देख सकते हैं तो आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन, बढ़ बाई